हेलो साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PVRstudy में। मैं राजकुमार आप सभी का बहुत बहुत वेलकम करता हूँ। चलिए बच्चों देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। आपका एक्सरसाइज है, कौन सा एक्सरसाइज है बेटा? 8.4 क्वेश्चन नंबर चौथा। कह रहा है कि सही विकल्प चुनिए और विकल्प की पुष्टि कीजिए, यानी choose the correct option, justify your choice. आपको करेक्ट ऑप्शन चूज करने हैं, उसके बाद इसको जस्टिफाई भी करना है कि ऐसा क्यों है, ठीक है। तो फर्स्ट नंबर देखो बेटा कहाँ का कह रहा है, इसका फर्स्ट पार्ट आप सबको दिख रहा है, nine sec square A minus nine tan square A, ठीक है। Nine sec square A minus nine ये टेन स्क्वायर ए, और नीचे आपको चार इसमें से ऑप्शन दिए हैं, उनमें से कोई एक ऑप्शन सेलेक्ट करना है। सो डोंट वरी, इसमें हम नाइन कॉमन ले सकते हैं, तो सेक स्क्वायर ए और माइनस का ये टेन स्क्वायर ए आ जाएगा। इसको हम लिख सकते हैं nine into one equal nine, इसका आंसर आ जाएगा। आपका ऑप्शन नंबर बी सही है। ऐसा क्यों है? क्योंकि बेटा देखो ये सर्वसमिका होती है, आप सबको पता होना चाहिए कि sec square A minus tan square A equal one होता है, ठीक है। इसमें कोई डाउट नहीं ना, ये पहला कंप्लीट हो गया। चलिए सेकंड पार्ट की तरफ आगे बढ़ते हैं। पहला पार्ट हो गया आपका, सेकंड पार्ट देखिए। देखो बेटा क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, उसका सोल्यूशन इतना मैंने पहले इसलिए लिख दिया है क्योंकि जल्दी हो जाए, क्योंकि बहुत लेट हो रहा है, क्लास बहुत बड़ी हो रही है ना। तो देखिए क्वेश्चन में क्या कहता है, बहुत ध्यान से देखिए। कह रहा है कि इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा। स्क्रीन पर आपको क्वेश्चन ऊपर दिख रहा है, one plus tan theta plus sec theta एक ब्रैकेट में है, दूसरे ब्रैकेट में है वन प्लस कॉट थीटा और फिर माइनस कॉसेक थीटा। देखो बेटा साइन कॉस के पद में इनको मैंने तोड़ लिया है, ठीक है। क्वेश्चन में नहीं लिखा हूं, केवल सोल्यूशन वाली लाइन लिखा हूं, ठीक है। तो वन की जगह पे वन लिखा हूं, ये तो नीचे वन छिपा दिया जिससे ये आंसर बन जाए। और जो कॉट सॉरी टेन थीटा लिखा था ना आपका, वन प्लस टेन थीटा था ना क्वेश्चन में, देखो तो टेन थीटा की जगह पे sine theta upon cos theta कर दिया। और प्लस फिर क्वेश्चन में देखो सेक थीटा था, तो देखो बेटा जो सेक लिखा था सेक की जगह पे हमने लिख दिया वन अपान कॉस थीटा। उसी तरह से अगले कोष्ठक में भी कर दिया, कॉट थीटा की जगह पे cos upon sine minus cosec की जगह पे वन अपान साइन। इतना करने के बाद हमने एक काम किया, इन सबका एलसीएम लिया। इन सबका जब एलसीएम लिया तो कॉस थीटा आया, क्या आया? कॉस थीटा। तो कॉस थीटा क्या हो गया? एलसीएम हो गया। अब भाई तुमको भिन्न हल करना आता है, एलसीएम में पहली भिन्न के हर से भाग करेंगे, तो जब वन से भाग करेंगे कॉस थीटा में तो कॉस थीटा आएगा, और कॉस थीटा का मल्टीपल अगर वन में करेंगे तो कॉस थीटा हो जाएगा। और फिर प्लस वैसे ही यहाँ भी हुआ, कॉस थीटा से जब कॉस थीटा यानी एलसीएम में भाग करेंगे तो वन आएगा, वन का साइन में गुणा करोगे तो साइन थीटा। ऐसे यहाँ भी करोगे हर जगह, ऐसे इसमें भी कर लिया, इतना हो गया, ठीक है।
यहाँ पे cos theta plus sine theta है, यहाँ पर भी cos theta plus sine theta है। आप कहोगे यहाँ तो उल्टा है, चाहे इसको आगे लिखो या पीछे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो बेटा जब ये दोनों बराबर लग रहे हैं तो हमने इसको पूरे को क्या मान लिया? ए और इसको क्या मान लिया? ए और वन को क्या मान लिया? बी। ये लिख दिया इसलिए। तो ये a plus b a minus b बन गया। इसका फार्मूला होता है ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। नीचे जो आया था उनको ऐसे लिखते गए, इनमें कुछ भी बदलाव नहीं करे हैं, हर वैसे ही है, ठीक है। लास्ट में इनके मान रख दिए, ए का ए का मान ये इतना माना था, इसको पूरा लिख दिया और बी का मान लिख दिया। अब हमें इसे ए प्लस बी का होल स्क्वायर के सूत्र में ओपन करेंगे और बस चंद मिनटों में आपका क्वेश्चन का सोल्यूशन आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। तो ऊपर आप लोग ध्यान देना, ए प्लस बी का होल स्क्वायर का सूत्र याद रखना और बताना मुझे क्या होगा भाई। कोई बताएगा एनीवन? मिस्टर रिद्धि कुमार बताओ क्या होगा। मनु सिंह, मोहित, देखो कुछ बच्चे कमेंट के पीछे बहुत पगलाए हैं। बेटा कमेंट के चक्कर में ना पढ़ो, सिर्फ तुम पढ़ाई के चक्कर में पढ़ो। चलो मैं इसका फार्मूला ओपन करता हूँ। अब इनको ले जा करके ऊपर ओपन करिए फार्मूला, देखिए समझिए। देखो बेटा ये सूत्र होता है, साइड में लिख रहा हूँ, ध्यान देना, यहाँ दिखेगा ना, ये सूत्र होता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर इक्वल होता है ए का स्क्वायर धन बी का स्क्वायर और धन टू ए बी। ये आप सबको पता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो यहाँ पर ए की जगह पे कॉस थीटा है, बी की जगह पे साइन थीटा है, ठीक है। तो यहाँ से मैं इसको लिखना शुरू करूंगा, यहाँ के बाद में आप लोग यहाँ आके समझोगे, ठीक है बेटा। तो ए का स्क्वायर होता है, ए का स्क्वायर मतलब कॉस स्क्वायर थीटा है, धन बी का स्क्वायर होता है तो बी की जगह पे साइन है तो साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा, और फिर धन टू ए बी होता है तो धन टू ए की जगह पर कॉस थीटा और बी की जगह पर साइन थीटा, ठीक है, डन। फिर माइनस का वन होता है तो ये माइनस का वन, इसमें किसी को कोई डाउट नहीं। नीचे क्या हो जाएगा, नीचे देखना क्या हो जाएगा, समझना, नीचे हो जाएगा sine theta into cos theta, बस कोई डाउट नहीं। अब sine cos square theta plus sine square theta जो है इसका मान क्या होगा, वन होगा। क्या होगा, वन होगा। तुम सबको पता है, बहुत अच्छे से पता है, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। हम्म, तुम्हें पता है ना, ठीक है। तो बेटा इसकी जगह पे पूरे की जगह पे वन हो जाएगा, तो ये आपका वन प्लस ये two sine theta into cos theta minus one. ध्यान रखना ये मैंने साइन को आगे कर दिया, कॉस को पीछे कर दिया, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ठीक है, ओके। नीचे देखो, नीचे देखो sine theta into cos theta, ठीक है बेटा, क्लियर, कोई दिक्कत नहीं ना। नीचे मिटा सकता हूं मैं, मिटा देता हूं, कोई दिक्कत नहीं, कोई प्रॉब्लम तो बता देना।
अब इसमें देखो वन से वन कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि ये वन प्लस में है, दूसरा वाला वन क्या है, माइनस में है तो वन से वन कट जाएगा। तो जब वन से वन कट जाएगा तो क्या बचेगा? भाई सीधा सा बात है बाबा, सीधा सा बात है यार, सीधा सा बात है कि सीधा सा दो बचेगा बस। क्यों? क्योंकि वन से वन कट जाएगा, इसमें ये two sine theta into cos theta, नीचे sine theta into cos theta. भाई टू गुणा में है, ये मल्टीपल में है, तो ये इसको ऐसे कर सकता है ना, यानी ये से ये नीचे कट जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, फाइनल में टू आएगा आंसर। इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर फोर का सेकंड पार्ट कंप्लीट हुआ। कोई डाउट है तो बताइए, नहीं संकोच बताइए, कमेंट करिए। आगे बढ़े, बहुत जल्दी नेक्स्ट थर्ड पार्ट दिखाइए। चलिए, वेरी गुड, वेरी गुड बेटा, वेरी गुड। थर्ड नंबर देखिए, कह रहा है कि सेक ए और प्लस टेन ए दूसरे कोष्ठक में है वन माइनस साइन ए, ये किसके बराबर है? भाई ठीक है, कोई दिक्कत की बात तो इसमें है नहीं कि किसके बराबर है। चलो कर लेते हैं, इसमें भी आपको बिल्कुल सिस्टम तरीके से चलना है। हाँ चलो, सेक ए को हम लिख सकते हैं क्या? सेक ए को हम वन अपान कॉस ए लिख सकते हैं। इसे तुम लोग होमवर्क करोगे, ठीक है? होमवर्क भी एक आध करो, मैं सब नहीं बताऊंगा, होमवर्क करो इसे। चलो कर लोगे ना? बोलो हाँ कर लोगे, कर लोगे ना? अगला पार्ट देखो बेटा, अगला पार्ट भाई फोर नंबर, इसको होमवर्क कर लेना। मुझे लगता है फोर भी होमवर्क दे दें क्या? हम्म, कर लोगे कि नहीं? चलो फोर बता देता हूँ, बता देता हूँ, ठीक है। लिखो लिखो लिखो, क्वेश्चन लिखो। क्वेश्चन एक बार फिर से देखिए, चौथा पार्ट देखिए ध्यान से। कह रहा है कि one plus tan square A upon one plus cot square A. देखो बाबू, इसको बहुत आसानी से हल कर सकते हैं। इसका आंसर आएगा tan square A, D option सही है। क्यों सही है, कैसे सही है, मैं दिखा रहा हूं, देखो ध्यान दो। क्वेश्चन लिख दूं क्या? चलो क्वेश्चन मैं लिख देता हूं, अभी तक मैं कोई क्वेश्चन लिखा नहीं हूं, लेकिन मैं लिख दे रहा हूं। One plus tan square A और ये one plus cot square A, ठीक है, ये आपका मुख्य सवाल है। देखो भैया, जो one plus tan square A है बेटा, इसकी जगह पे हम सेक स्क्वायर ए लिख सकता हूँ, ठीक है, इसकी जगह पे सेक स्क्वायर ए लिख सकता हूँ, और वन प्लस जो कॉट स्क्वायर ए है इसकी जगह पे कॉसेक स्क्वायर ए लिख सकता हूँ। ये सर्वसमिका होती, सूत्र होता है, क्या सूत्र होता है ये? One plus cot square A equal ये कॉसेक स्क्वायर ए, ये क्या है, एक सूत्र होता है, एक सर्वसमिका होती है, ठीक है, जो कि cot square A minus cosec square A equal one होती है, ठीक है। वैसे एक सूत्र ये भी होता है, one plus ये ध्यान देना, one plus tan square A equal sec square A, ये भी एक सूत्र होता है, तो इसी के आधार पे हम इसको ऐसे कर सकते हैं। देखो बेटा, जो कॉस स्क्वायर ए है, कॉस स्क्वायर ए, हम्म भाई सॉरी, सेक को क्या लिख सकते हो तुम, वन अपान कॉस, सेक को इतना लिख सकते हो। उसी तरह से कॉसेक को तुम लिख सकते हो one upon sine square A, इसमें कोई डाउट नहीं किसी को, नो डाउट। अब ये चार हो गए तो बाहर का बाहर अंदर का अंदर में गुणा, तो ये साइन स्क्वायर ए अपान ये हो जाएगा cos square A, sine square A cos square A ये हो जाएगा टेन स्क्वायर ए। देखो बेटा आपका ऑप्शन नंबर डी सही है, है ना? कोई किसी को डाउट है तो बताओ, नहीं डाउट ना? आगे बढ़े नेक्स्ट, बहुत जल्दी करो, फटाफट नोट करिए, स्क्रीनशॉट लीजिए। और अगर अभी तक आपने PVRstudy 3.0 चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब पे जरूर सब्सक्राइब करें और PVRstudy को फेसबुक, इंस्टाग्राम पे हर जगह फॉलो कर लें, जिससे क्लास के बारे में प्रत्येक सूचना आपको मिल सके। हर जगह कहीं भी सर्च करो PVRstudy, P for parrot, B for वाहन और R for rat, PVRstudy, study मतलब पढ़ाई। चलें आगे बढ़ें, नेक्स्ट पार्ट दिखाओ भाई, फाइव वाला, फाइव नंबर पार्ट नहीं है क्या इसमें? नहीं है ना? नहीं, इसमें चार ही पार्ट था। इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट होता है। क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ आगे बढ़ेंगे। अगला फाइव नंबर, इसमें सिद्ध करना है, मतलब प्रूव करना है। L H S R H S दो पद दिए गए हैं, इनको क्या करना है, बराबर प्रूव करना है, ठीक है। तो हम पहले इसमें एल एच एस ले, ले सकते हैं, मतलब लेफ्ट हैंड साइड वाला पद ले लेंगे, ये एल एच एस, ठीक है, डन। अब इसको हम हल करना शुरू करेंगे। एल एच एस आप चाहो तो एक बार लिख लो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, जो भी पद है उसे एक बार लिख लिया जाता है, ठीक है। अब हल करते हैं। देखो भाई, कॉसेक थीटा को बाबू वन अपान साइन थीटा हम लिख सकते हैं, माइनस कॉट थीटा को आपको पता है, कॉट थीटा को cos theta upon sine theta लिख सकते हो, लिख सकते हो ना भाई, कॉट को कॉस अपान साइन, तो ये हो जाएगा cos theta upon sine theta, whole square है तो इसका क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर। अब क्या करोगे, अब क्या करोगे बेटा, इनमें क्रॉस मल्टीपल करोगे ऐसे ऐसे, हम्म, तो ये हो जाएगा साइन थीटा माइनस, क्यों क्या चाह रहे हो, होगा कि नहीं ऐसा? क्यों करेंगे क्रॉस मल्टीपल, जरा सोचो, जब दोनों में साइन थीटा साइन थीटा बराबर है तो हम ये सब क्यों करेंगे, कोई मतलब ही नहीं क्रॉस मल्टीपल करने का, बराबर है ना, तो कुछ नहीं करना ऐसा, ठीक है। अगला स्टेप कर लो, इसमें एक प्लस पॉइंट मिल गया क्योंकि दोनों में नीचे साइन थीटा बराबर है, तो ये हो सकता है वन माइनस कॉस थीटा और ये साइन थीटा, इसका हम कर सकता हूँ होल स्क्वायर, क्यों? क्योंकि इसका भी होल स्क्वायर है यहाँ, वैसे ऑलरेडी है तो क्यों, क्या कोई दिक्कत नहीं, दो बार था इसलिए एक बार लिख दिया क्योंकि ये दोनों हर हर बराबर है, ठीक है बेटा, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना बाबू, हम्म, नहीं दिक्कत। आगे चलो देखो, हम एक काम कर सकता हूँ, इनको दोनों को अलग अलग दिखा सकता हूँ। One minus cos square theta, इसको मैं लिख सकता हूँ साइन स्क्वायर थीटा। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना, ठीक है, डोंट वरी। आ, देखो इसको ऐसा करना अभी सही रहेगा, कर लो, क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत तो नहीं है। हाँ कोई दिक्कत नहीं, लेकिन लाना क्या है हमें, इसको उसके अनुसार लेके चलना होगा। हाँ माइनस का माइनस अगर कट जाएगा तो क्या बचेगा, एक ऊपर माइनस बचेगा, एक प्लस बचेगा। हमें इसमें लाना है one minus cos theta, one plus cos theta. तो इसको ऐसा करना हमारे लिए फायदेमंद नहीं है, ऐसा कर भी नहीं सकते हैं, इसे ऐसा कर सकते हैं, वन माइनस कॉस थीटा एक कोष्ठक में, हाँ, और वन माइनस कॉस थीटा दूसरे कोष्ठक में, तभी काम बनेगा। ठीक है, ये सभी सर्वसमिकाएं होती हैं, आपको याद रहनी चाहिए। ठीक है बेटा, ये वन माइनस कॉस थीटा, इसका मतलब ये है कि ये वन माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर है, तो भाई होल स्क्वायर है मतलब इसको दो जगह लिख दिया। ठीक है, ये होल स्क्वायर का मतलब इसको दो जगह लिख देंगे, तो इसलिए इसको दो जगह लिख दिया। नीचे दिख रहा है, ठीक है, वन माइनस कॉस थीटा, ये भी वन माइनस कॉस थीटा। देखो बेटा समझना बाबुआ, साइन स्क्वायर थीटा को लिख सकता हूँ one minus cos square theta. ठीक है, ऐसा मैं लिख सकता हूँ, इसमें किसी को कोई डाउट, कोई हैरानी परेशानी नहीं। हाँ ऐसा लिख सकता हूँ ना, तो भाई इसको ऐसे लिख सकता हूँ, तो इसमें हम स्क्वायर भी तो लगा सकते हैं, क्योंकि वन का स्क्वायर लगाने से इसके मान पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कर सकते हैं ना। तो इस पे क्या करेंगे, आप स्क्वायर लगा लेंगे और फिर आगे लिखिएगा यहाँ, इसके बाद यहाँ आ जाइएगा one minus cos theta, one minus cos theta, नीचे हो जाएगा ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। तो बेटा ए प्लस बी और ए माइनस बी बन जाएगा। हाँ, A plus B A minus B, देखो ये माइनस माइनस एक एक कट गया, बचेगा one minus cos theta one plus cos theta equal R H S, hence proved, सिद्ध हो गया। कोई डाउट नहीं किसी को, नहीं ना? ये मैंने एक्स्ट्रा लिखा था इसलिए ये मिटा दिया। लिख लीजिए, नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अगर कोई डाउट है तो मुझे बताइए, कहीं भी कोई संकोच है तो बताइए, बिल्कुल बताइए, तुरंत बताइए। ठीक है, इसके अगले पार्ट पे आगे बढ़ते हैं। इसका भाई अगला पार्ट दिखाओ। Second part cos A upon one plus sine A into one plus sine A upon cos A equal to sec A. चलो करते हैं।
देखिए, इसका अगला पार्ट आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है। ध्यान दीजिए, बहुत ही आसान है। इसमें क्या करना है बेटा, देखो क्रॉस मल्टीपल करना है, ठीक है? मतलब तिरछा गुणा करना है। ध्यान देना, कॉस ए और ये भी कॉस ए है। तो कॉस ए का कॉस ए में क्या होगा? मल्टीपल हो जाएगा, ठीक है? तो कॉस ए का जब कॉस ए में मल्टीपल करोगे तो क्या बनेगा ये? कॉस स्क्वायर ए, ठीक है? क्या बनेगा? कॉस स्क्वायर ए। तो इसको लिख लेंगे, क्या लिखेंगे? यहाँ नीचे लाइन में देखो, ये कॉस स्क्वायर ए, ठीक है? वन प्लस साइन ए और वन प्लस साइन ए, इसका मल्टीपल करोगे, क्योंकि आपको क्या करना है? क्रॉस मल्टीपल करना है तो वन प्लस साइन ए का हो जाएगा ये होल स्क्वायर, ठीक है? नीचे कॉस ए का इसमें गुणा हो जाएगा। ये आप सबको पता है, क्रॉस मल्टीपल करना हर किसी को आता है, इसमें कोई नई बात या फिर कोई बड़ी बात नहीं है। तो ये हो जाएगा वन प्लस साइन ए और ये कॉस ए, ठीक है? समझ में आ रहा ना? सोते जागते लोगों सबको आ रहा है ना? हम्म चलिए देखिए आगे। हाँ भाई, कुछ लोग सोने लगते हैं बीच बीच में, इसलिए बोल रहे हैं ऐसा। चलिए देखिए, अब ये क्या होगा? ए प्लस बी का होल स्क्वायर का सूत्र बन जाएगा। तो बेटा ये कॉस स्क्वायर ए और ये थोड़ा सा समझना, दिल लगा के समझना, ए प्लस बी का होल स्क्वायर होता है ए का स्क्वायर बी का स्क्वायर और टू ए बी। सिंपल सा है बिल्कुल, इसमें कोई बड़ी बात तो है नहीं। हाँ तो इसमें लग जाएगा फार्मूला, ए का स्क्वायर देन बी का स्क्वायर, ए की जगह पे वन है, बी की जगह पे साइन ए है, then two A B A B, ठीक है। इसमें कोई डाउट नहीं, कक्षा दस में पहुंचे हो, कोई छोटका बच्चा तो हो नहीं कि मैं तुमको एक एक चीज बताऊं, इसमें इतना तो मालूम ही है, ठीक है। अब क्या करोगे, देखो बेटा ये जैसे है वैसे का वैसे रहेगा, इसमें कोई प्रकार का बदलाव नहीं करेंगे, इसका कोष्ठक चाहे हटा दो, कोई मतलब नहीं है, ठीक है। अब यहाँ से थोड़ा सा समझना, बस थोड़ा सा। देखो भाई साइन स्क्वायर ए और ये कॉस स्क्वायर जो भी है, पहले कॉस है फिर साइन है, आ, आपको समझ में आया इसलिए हम एक लाइन और बढ़ा देते हैं। चलो तो साइन स्क्वायर ए पहले लिख देंगे, फिर कॉस स्क्वायर ए लिखेंगे, फिर ये वन लिखेंगे, फिर टू और ये साइन ए। एक लाइन मैं एक्स्ट्रा बढ़ा दे रहा हूँ जिससे तुम्हें समझ में आए, फिर ये ना कहो कि नहीं आया, ठीक है। इतने में कोई दिक्कत नहीं है ना बच्चा। अब इसकी जगह पे बाबू वन हो जाएगा, ये वन पहले से है इसलिए दोनों क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। वन क्यों हो जाएगा, क्योंकि sine square theta plus cos square theta सर्वसमिका है, इसका मान वन होता है, होता है ना, सबको पता है। आगे बढ़ें, क्वेश्चन स्क्रीन से मैं हटा देता हूँ, लापता कर देता हूँ। अब इसको इसके आगे हल करते हैं क्योंकि नीचे जगह नहीं है, तो ये वन हो जाएगा इतने की जगह पे, इतने की जगह पे वन हो जाएगा, और ये वन मिला के टू हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा बेटा, टू प्लस टू साइन ए, ठीक है, और ये one plus sine A into cos A. इसमें किसी को कोई डाउट इतने में नहीं रह गया। हम्म आगे बढ़ते हैं, ठीक है, फटाफट चलो जल्दी से। अब क्या करोगे जरा इसमें सोचो, इसमें दो कॉमन हो सकता है तो ऊपर बचेगा साइन ए। हाँ तो चलो दो कॉमन ले लो भाई, दो कॉमन ले लो, ऊपर क्या बचेगा, साइन ए बचेगा। हम्म ठीक है, देखते हैं जो भी बचेगा। यहाँ के बाद मैं ऊपर हल करूँगा क्योंकि नीचे जगह ज़्यादा बची नहीं है, अब इसमें हो पाएगा नहीं। चलो समझना, ध्यान से समझना, मैंने जैसे जैसे लिखा है वैसे वैसे तुम भी लिखोगे तभी समझ पाओगे। पहले यहाँ से यहाँ तक आए हैं, फिर यहाँ गए हैं, और यहाँ के बाद कहाँ जाएंगे, ऊपर। ऊपर मतलब यहाँ लिखेंगे, वहाँ ऊपर नहीं जाएंगे जहाँ तुम सोच रहे हो, अभी शादी भी नहीं हुई है, शादी के पहले नहीं जाएंगे। चलो देखो इधर, तो इसमें टू कॉमन ले लेंगे तो बेटा ये वन प्लस साइन ए बचेगा, ठीक है, क्या बचेगा, वन प्लस साइन ए, ठीक है, डन, कोई दिक्कत नहीं। नीचे क्या है, वन प्लस साइन ए और ये कॉस ए, ये नीचे था पहले से ना, हाँ ये क्या है, कॉस ए, ठीक है। तो वन प्लस साइन ए से वन प्लस साइन ए कट गया, कैंसिल हो गया, डन। ऊपर क्या बचा भैया, ऊपर बचा है टू, नीचे बचा है कॉस ए। देखो बेटा इसे लिख सकते हैं टू अपान, इतना लिख सकते हैं ना, हम्म इसमें कोई दिक्कत नहीं ना। देखो वन अपान कॉस ए को सेक लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा टू और sec A equal R H S, hence proved. English वाले लिख लेंगे, हिंदी वाले लिख लेंगे, अतः सिद्ध हुआ। यही तो करना था सेकंड पार्ट में, डन। इसमें कोई डाउट किसी को नहीं ना, समझ गए ना बेटा। देखो यहाँ से मैंने हल करना शुरू किया, यहाँ तक आए, फिर यहाँ किया, और यहाँ के बाद में डायरेक्ट ऊपर गए, फिर यहाँ तक किया। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना। आगे चलें, चलिए अगले इसका नेक्स्ट स्टेप दिखाइए भाई, थर्ड पार्ट दिखाइए। थर्ड पार्ट देखिए स्क्रीन पर आपके सामने आ चुका है। आ, थोड़ा छोटा दिख रहा होगा तुम्हें, नीचे देखो क्वेश्चन दिख रहा है ना। Tan theta upon one minus cot theta plus cot theta upon one minus tan theta equal one plus sec theta into cosec theta. इसको तो आप लोग खुद कर लोगे ना।
तो ये पार्ट आप लोग होमवर्क कर लेना भाई थर्ड वाला। अब फोर नंबर पार्ट दिखाइए, क्योंकि मैं अभी तक सारे पार्ट करवा रहा हूँ। हम्म? जैसे मैंने वन टू बताया, वैसे आप थर्ड और फोर का होमवर्क कर लेना। फाइव नंबर थोड़ा कठिन है, मैं बता रहा हूँ, ठीक है? फाइव नंबर आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है बेटा, ध्यान देना। फाइव नंबर क्वेश्चन कहता है cos A minus sine A plus one upon cos A plus sine A minus one equal इसको प्रूव करना है cos A plus cot A के बराबर, ठीक है? तो बेटा ये एल एच एस मैंने लिख लिया है, ठीक है? लिख लेना ये क्या है, L H S, okay? L H S मैंने ले लिया है। अब इसको क्या करेंगे, हम हल करेंगे, किसी भी तरह से हल करके हमें कॉस ए के प्लस कॉट ए लाना है, लेकिन त्रिकोणमिति जो है ना उसके रूल का फॉलो करना है, पालन करना है, ऐसा बिना नियम का नहीं करना, ठीक है? तो अब क्या करेंगे, अब यहाँ पे आप लिख सकते हो अंश व हर में साइन ए का भाग करने पर, ठीक है, क्योंकि ये जैसे स्थिति में है ऐसे स्थिति में इसको कॉस कॉट कुछ भी बदलना आसान नहीं है। तो इसमें क्या करेंगे बेटा, इसमें कॉस ए से सभी में भाग दे देंगे, सॉरी साइन ए से। तो कॉस ए पहले से है, इसमें भी साइन ए का भाग हो जाएगा, माइनस ये साइन ए पहले से था, इसमें भी साइन ए का भाग हो जाएगा, प्लस वन अपान इसमें भी साइन ए का भाग हो जाएगा। आप ही मैंने सिर्फ अंश में किया है। अब बारी आती है नीचे हर वाले की, तो कॉस ए है, कॉस ए इसमें भी साइन ए का भाग हो जाएगा और प्लस ये साइन ए इसमें भी साइन ए का भाग हो जाएगा, माइनस वन इसमें भी क्या हो जाएगा, साइन ए का भाग हो जाएगा। तो बेटा देखो, जब इस तरह से तुम इसे भाग करोगे फाइनल में देखना कॉस अपान साइन ये हो जाएगा कॉट ए, ठीक है, माइनस साइन साइन कट जाएगा, वन आ जाएगा और प्लस वन अपान साइन यानी कॉसेक ए। इसमें कोई डाउट नहीं, ये कॉस अपान साइन ये भी हो जाएगा कॉट ए, ये साइन साइन कट जाएगा, plus one minus cosec A. इसमें देखो कोई किसी को दिक्कत नहीं है, लेकिन हमें cosec A plus cot A लाना है। यहाँ पे जो वन वन इसमें आ रहा बीच में, ये नहीं लाना है। तो भैया ये वन को हम भगाएंगे कहाँ आखिर, हम एक काम कर सकते हैं, वो क्या है, यहाँ तक लिख लिया हो तो आगे बढ़ें, आगे यहाँ बढ़ते हैं, ध्यान देना, इसके बाद में इधर चलेंगे भाई, समझते चलना बाबू, हाँ समझते चलना। अब देखो इसमें एक काम मैं कर सकता हूँ, कॉट ए, हाँ, और ये प्लस कॉसेक ए, इसको मैंने दोनों को इकट्ठा लिख लिया, cot A plus cosec A. और ध्यान रखना ये जो माइनस का वन है ना, चलो एक बार तो मैं फिलहाल लिख ही देता हूँ, लाइन बढ़ जाएगी लेकिन आपको समझाना है, नहीं तो मैं एक थोड़ा शार्ट कर देता तो तुम कंफ्यूज हो जाओगे। ये लो, ठीक है, इसमें कोई डाउट नहीं ना किसी को, इतना मैंने क्या किया, ये वन को किनारे कर दिया दोनों में बस, और कुछ नहीं किया। अब देखो बेटा, इसमें काम कर सकते हो तुम, वो ये ऐसे, ये कॉट ए और प्लस ये कॉसेक ए माइनस वन की जगह पे लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो? Cosec square A minus cot square A. ठीक है, क्यों लिखेंगे अभी लास्ट में बताऊँगा, पहले लिख लो बस। Cosec square A minus cot square A, ये तुम लिख सकते हो वन की जगह पे। ठीक है, इसमें कोई डाउट नहीं ना? अभी बताऊँगा ये ऐसा क्यों करवाया मैंने। एक्चुअली हमें प्रूव करके cosec cosec A plus cot A लाना है, तो हम इसको ऐसा लिखेंगे तो इसमें अभी एक कैंसिल हो जाएगा, एक बच जाएगा। ठीक है, तो ये इसको ऐसे लिख लो आप, कॉट ए माइनस ये कॉसेक ए प्लस वन, इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना। ठीक है, अब इसमें हम एक काम करेंगे, कौन सा काम करेंगे आप इसमें ध्यान दो भाई, कुछ कॉमन वॉमन हो जाएगा, कुछ गुड़ा उड़ा हो जाएगा, मल्टीपल कर सकते हो, कुछ करके देखो, कुछ मुझे बताओ क्या हो सकता है, सोचो। अभी आपको नहीं समझ में आएगा क्या कॉमन है क्या नहीं है, अभी इसमें बनाना पड़ेगा। वो क्या है भाई, देखो ये ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर के रूप में भी लिख सकते हो तुम। एक्चुअली ये कैसे मैंने लिखा, क्यों लिखा बताऊं, यहाँ पर लिख लो चाहे चुप्पे से ऐसे, चूंकि ये समिका होती है, कौन सी, ये कॉसेक स्क्वायर ए और minus cot square A equal one होता है, ये सूत्र होता है, याद रखना। ठीक है, ऊपर मैंने लिखा वो क्या है, फार्मूला होता है, तो बेटा उसकी जगह पे इसको मैंने लिख दिया था। ठीक है, अब ये कॉट ए और प्लस कॉसेक ए माइनस ये A square minus B square, तो बेटा ये हो जाएगा ए प्लस बी और ए माइनस बी। ठीक है, यहाँ पे दिख रहा है ना सभी को, किसी को कोई दिक्कत नहीं ना उधर साइड में। ये कॉस कॉट ए है, C O T cot A, उसके आगे कुछ नहीं है। ठीक है, cosec A minus cot A. ठीक है बेटा, इतना क्लियर है। अब नीचे जैसे जो था उसको ऐसे ही लिख देते हैं, ये कॉट ए और ये माइनस कॉसेक ए, ठीक है, माइनस कॉसेक ए और प्लस वन। अब देखो इसमें एक काम हो सकता है, वो क्या है, इसमें कॉमन हो सकता है, cot A plus cosec A इसमें कॉमन हो सकता है, क्योंकि ये जो है पूरा का पूरा और ये दो जगह हो गया, तो इसमें कॉमन हो जाएगा। क्या कॉमन हो जाएगा, कॉट ए प्लस ये कॉसेक ए कॉमन हो जाएगा बेटा। तो जब ये पूरा पूरा कॉमन हो जाएगा तो वन बचेगा और माइनस अंदर में भाई देखो एक जगह प्लस वाला था, एक जगह माइनस वाला था, तो माइनस वाला तो बचा ही है ना एक जगह, तो ये कोष्ठक आप लगा दो बड़ा वाला, तो ये बचा है अभी cosec A minus cot A, ठीक है, इसमें कोई डाउट नहीं किसी को। नीचे वाला ऐसे नीचे लिख देंगे जैसे था cot A minus cosec A plus one. ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना किसी को? नहीं। अब इसमें कोई डाउट है तो बता देना। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। इसमें किसी को कोई परेशानी नहीं, चलो ठीक है, डन। अब देखो बेटा यहाँ पे एक चीज तुम समझो, वो क्या है, इसमें कुछ हो सकता है चेंज, वो क्या है, अगर हम ये कोष्ठक ओपन करें, ये कोष्ठक ओपन करें तो तुम्हें मिलेगा कि ये जो है लगभग एक समान आ रहा है कि नहीं आ रहा है? अभी नहीं समझ में आएगा ना, ठीक है, इतना लिख लो फिर मैं बताता हूँ, जल्दी करो, इतना लिख लो फिर मैं मिटा रहा हूँ। हो गया इतना, इसको इतना मिटा रहा हूँ, ठीक है। अब देखो तुम समझ जाओगे बहुत अच्छे से, प्यार से, बिल्कुल इतना करने के बाद देखना और प्यार से देखना, ठीक है। चलिए देखिए, अगर लिखा नहीं था आपने तो वीडियो को बैक करके अभी स्क्रीनशॉट ले लेना, आप लिख सकते हो। हम्म, और अगर आप एप्लीकेशन में देख रहे हो बाबू तो फिर स्क्रीनशॉट तो नहीं कर पाओगे, रोक करके लिखो। देखिए यहाँ पे हम फिर इसको पूरा का पूरा यहाँ लिखेंगे, दिख रहा ना यहाँ तक, थोड़ा ज़्यादा अंदर लिख दिया हूँ, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे लिखेंगे ये बराबर, ठीक है, cot A plus cosec A को कॉट ए प्लस ये कॉसेक ए, इतना ठीक है। देखो बेटा ये कोष्ठक अंदर में खुल जाएगा, तो पहले माइनस है इसलिए अंदर के चिन्ह बदल जाएंगे, तो ये बड़ा कोष्ठक तो रहेगा, अंदर में वन माइनस थोड़ा जगह में लिखेंगे कॉसेक ए और वो प्लस हो जाएगा, ठीक है, कॉसेक ए और प्लस ये कॉट ए, ठीक है, डन, कोई दिक्कत नहीं ना। तो बेटा ये हो गया आपका कॉसेक ए माइनस, एक मिनट सॉरी, नीचे जो था वही लिखना भाई, बदलना नहीं है, हाँ जो था वही लिखना बेटा। नीचे था आपका cot A minus cosec A plus one. अब यहाँ अगर आप एक बात ध्यान दो तो कॉट ए है, इसमें भी कॉट ए है, प्लस में है, देखो यहाँ पे कॉट ए प्लस में है कि नहीं है, ये C O T cot plus में है ना, माइनस कॉसेक ए है, इसमें भी माइनस कॉसेक ए है, प्लस वन है, इसमें भी प्लस वन है, तो भाई ये पूरा पूरा कट सकता है आपस में, ठीक है, ये पूरा पूरा सब और ऊपर का सब, तो बेटा क्या बचेगा, क्या बचेगा बाबू, और कॉट ए प्लस ये कॉसेक ए बचेगा इक्वल आर एच एस, यही सिद्ध करना था। अगर आपने थोड़ा सा भी दिमाग लगाया तो आप समझ गए होंगे, इसमें कोई प्रकार का आपके अंदर डाउट नहीं बचा होगा, है ना। अगर कोई डाउट है तो बता दो अभी, नहीं ना। ये मैंने कहा था, ये थोड़ा छूट रहा था, उसके आगे कुछ था नहीं। लिख लीजिए, रोक के वीडियो को लिखिए।
अगर आप यूट्यूब या फेसबुक या ट्विटर, इंस्टाग्राम पे कहीं डेमो के रूप में देख पा रहे हैं, तब आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और हाँ PVRstudy चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें बेटा, ठीक है? सब्सक्राइब अवश्य कर लें। आगे बढ़ें, चलिए इसका अगला पार्ट दिखाइए, छठवां नंबर। अगला पार्ट आपके सामने आ चुका है, ध्यान दीजिए। कह रहा है कि one plus sine A upon one minus sine A, इनको हल करके हमें सेक ए और प्लस टेन ए लानी है, ठीक है, आसान है। चलिए हम एल एच एस में जो कुछ करेंगे इसको करेंगे, तो एल एच एस ले लेते हैं। वैसे एल एच एस लेने का मतलब एक बार इसको फिर से उतारा जाता है, ठीक है, उसके बाद है कुछ करा जाता है, ये लगाने का तरीका है। इसमें हर का परिमेयीकरण करेंगे। परिमेयीकरण आप जानते हो ना करना, इसमें किसी को कोई दिक्कत है नहीं। तो ये मैंने ऐसे लिखा, ये वन माइनस साइन ए। परिमेयीकरण का मतलब है उसी पद से जैसे भी वो दिया है उससे क्या करना है, गुणा करना है, केवल चिन्ह बदल करके। ये इसी को बोलते हैं परिमेयीकरण, इसे इंग्लिश में कुछ और बोलते हैं, बताना कमेंट करके, ठीक है बेटा। Okay done. A plus B, A plus B final में आपका हो जाएगा अंडर रूट के अंदर ही सब कुछ। तो ये एक समान है तो ये हो जाएगा होल स्क्वायर, ठीक है। और ये A minus B, A plus B, ठीक है। तो क्या हो जाएगा बेटा, ये ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, इसमें कोई दिक्कत नहीं किसी को ना। अब देखो एक काम कर सकते हो इसमें तुम, वर्गमूल अंश व हर दोनों में अगर है इस तरह से, इसे हम कुछ और भी कर सकते हैं, समझते चलना, समझते चलना। क्या कर सकते हैं, इसका वर्गमूल हटा सकते हैं। कैसे हटा सकते हैं, थोड़ा सा समझना, पहले अलग कर देता हूं तब। इसको हम ऐसे कर सकते हैं, वन प्लस साइन ए इसका होल स्क्वायर वर्गमूल, और नीचे भी कर सकते हैं, आ, नीचे इसको कर लो अलग से। आ, देखो इसको तुम कॉस लिख सकते हो, कॉस लिख सकते हो ना भाई, इसका जब स्क्वायर करोगे वन हो जाएगा, वन माइनस साइन स्क्वायर है तो ये कॉस बन जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका कॉस स्क्वायर है। इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं ना, नो प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं। तो देखो बेटा समझो, समझो थोड़ा सा समझो, अगर यहाँ समझना, अगर अंडर रूट चार का होल स्क्वायर है तो इसे हम चार लिख सकते हैं कि नहीं? आप कहोगे नहीं, कैसे लिख सकते हो? देखो रूल से समझो, ये तो शॉर्टकट था कि हम चार लिख सकते हैं। रूल ये कहता है कि इसका जब होल स्क्वायर करोगे बेटा तो सोलह हो जाएगा, सोलह का वर्गमूल, और सोलह का वर्गमूल फिर से चार आएगा।
आएगा ना भाई? अगर अंडर रूट फोर का होल स्क्वायर करोगे तुम तो अंडर रूट सोलह आएगा, इसका वर्गमूल चार आएगा। तो सीधा सीधा हम ये सोलह ना लिख के डायरेक्ट चार लिख देना। जहाँ हमें डायरेक्ट आंसर का काम है वहाँ से लिख सकते हैं। तो उसी तरह से, उसी तरह से बच्चा हम क्या कर सकते हैं, जिस पे वर्गमूल लगा है, वर्गमूल और स्क्वायर ये दोनों चिन्ह हम हटा सकते हैं, ठीक है? तो ये बचेगा वन प्लस साइन ए। नीचे इसमें भी ऐसे कर सकते हैं, स्क्वायर हटा सकते हैं, वर्गमूल भी हटा सकते हैं। तो ये हो जाएगा कॉस ए, ये वन अपान कॉस ए और into sine A upon cos A. इसे हम अलग अलग तोड़ के लिख सकते हैं क्योंकि कॉस ए दोनों के नीचे है। तो बेटा ये वन अपान कॉस ए, ये हो जाएगा sec A into tan A. क्यों भाई यही करना था कुछ क्या? प्लस में लाना था ना? एक मिनट, सॉरी, समझना। भाई बीच में प्लस है ना बाबू तो ये प्लस लगा लो, यहाँ भी प्लस लगा दो, हो गया आंसर। ठीक है, इसमें कोई डाउट नहीं है, ये प्लस था इसलिए one upon cos A plus sine A upon cos A हो गया। बराबर क्या हो गया? आर एच एस लिख दीजिए। क्या हो गया? आर एच एस, ये प्रूव्ड हो गया, सिद्ध हो गया। इस तरह से आपका छठा हो गया। इसमें कुल दस पार्ट हैं। चलिए सातवां पार्ट आपको दिखाते हैं। नेक्स्ट पार्ट दिखाओ भाई। चलिए अगला, नेक्स्ट। आज के ये चैप्टर जो आपका चल आठवां ना खत्म भी हो जाएगा, फिर नौवां चैप्टर चलेगा कल से, ठीक है। चलो अगला दिखाओ, अगला अगला पार्ट आपके सामने आ चुका है सतवां। आप स्क्रीन पे देखिए, नीचे सबसे नीचे क्वेश्चन दिख रहा है। देखो बाबू, इसको होमवर्क कर लेना आप लोग, ठीक है, क्योंकि इसके पहले के और बाद के लगभग मैं सब बताया हूँ, इसे आप होमवर्क कर लेना। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट, ध्यान देना, आठवां नंबर मैं बताऊंगा, ये थोड़ा बड़ा लगेगा लेकिन ठीक है, कोई बात नहीं है, मैं इसे बताऊंगा। स्क्रीन पे भी क्वेश्चन आपको दिख रहा है, ऊपर भी मैंने लिखा है, दोनों जगह दिख रहा है ना। चलो क्या कहता है, कह रहा कि sine A plus cosec A का होल स्क्वायर और plus cos A plus sec का whole square equal seven plus tan square A और प्लस कॉट स्क्वायर ए, इसको हल करना है। थोड़ा सा बड़ा लग रहा है ना देखने में, कोई दिक्कत नहीं। इसे हम जो sine A plus cosec A into whole square है ना, इसे ए प्लस बी का होल स्क्वायर मान के हल करेंगे, ठीक है बेटा। तो चलो हल करते हैं। इसे ए मान लो, इसे बी मान लो और होल स्क्वायर यानी ए का स्क्वायर दिख रहा है ना, थोड़ा बड़ा जाएगा, लिखा जा मतलब लिखना ज़्यादा पड़ेगा। तो ये sine square A plus ये कॉसेक स्क्वायर ए इसमें कोई दिक्कत नहीं किसी को, ठीक है? और प्लस टू ए बी होता है ए की जगह पर साइन ए और बी की जगह पर कॉसेक ए तो ये हो गया ए स्क्वायर धन बी स्क्वायर धन टू ए बी। अब इसमें भी ऐसे ही करोगे, ठीक है? इसमें भी ऐसे ही करोगे तो ये हो जाएगा ए का स्क्वायर यानी कॉस स्क्वायर धन बी स्क्वायर यानी सेक स्क्वायर, ठीक है? और फिर क्या हो जाएगा बेटा आगे? इंटू इंटू होगा कि प्लस होगा? टू कॉस ए हाँ इंटू सेक ए। ये दोनों का फार्मूला क्या हो गया? ओपन हो गया पूरा फाइनली, ठीक है? हम क्या कर रहे हैं? एल एच एस को लेकर के हल कर रहे हैं, याद रखना आप लोग एक बार चाहे फिर से लिख लेना एल एच एस, ठीक है बेटा? एल एच एस लेकर के हम इसको हल कर रहे हैं, ठीक है? क्लियर? अब देखो यहाँ पर समझना थोड़ा सा, समझना आपके लिए आसान रहेगा। साइन स्क्वायर ए और कॉस स्क्वायर ए इकट्ठा करो, जो सर्वसमिका बनाते हैं उनको इकट्ठा करो। तो साइन स्क्वायर ए ये प्लस कॉस स्क्वायर ए, उसी तरह से बेटा जो जो लिखेंगे पहले इनको अंडरलाइन कर लेंगे, इन दोनों मैंने लिख लिया। अब इसी क्रम में तुम कॉसेक और सेक को इकट्ठा कर लो, ये कॉसेक स्क्वायर ए और प्लस सेक स्क्वायर ए, ये मैंने लिख लिया, ठीक है। अब ये टोटल बचा है और वो बचा है, ठीक है। तो इन दोनों को भी लाएंगे, पटक पटक के लिख देंगे। हाँ, पहले इसको लेके आएंगे तो बेटा ये हो जाएगा टू साइन ए और कॉसेक ए को तुम लिख सकते हो वन अपान साइन ए। बोलो कोई दिक्कत किसी को नहीं ना? कॉसेक ए की जगह पे वन अपान साइन ए लिख सकते हो, ठीक है। वैसे इसको भी ले लो, प्लस टू इंटू क्या है ये कॉस ए और इंटू सेक ए की जगह पे वन अपान क्या कॉस ए, ठीक है, डन। अब देखो बेटा ये साइन ए से साइन ए कैंसिल हो गया, कॉस ए से कॉस ए कैंसिल हो गया, ठीक है। ये इतना फार्मूला बन गया, sine square theta plus cos square theta क्या हो गया, वन हो गया, हाँ। और ये cosec square theta plus sec square theta ये भी क्या हो गया, वन हो गया। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना, ठीक है, नो डाउट, डोंट वरी। चलो अब देखो बेटा बाबू भैया समझो, थोड़ा सा समझो, ये और ये तो भैया वन हो गया, क्यों वन हो गया कि नहीं, कि ना लिखे वन इसको भाई, क्या कहते हो, एक बार देखो। देखिए बेटा जैसे मैंने लिख लिया वो तो ठीक है, लेकिन हमें सात लाना है लास्ट में सिद्ध करके, तो इस तरह से सेवन नहीं आएगा। हम एक काम करेंगे, हम इसके पूरे की जगह पे तो वन लिख देंगे, ठीक, लेकिन कॉसेक जो स्क्वायर थीटा है ना बेटा, इसकी जगह पे one plus cot square theta लिखेंगे, one plus cot square A लिखेंगे। किसकी जगह पे लिखेंगे, पूरा पूरा कॉसेक की जगह पे, और प्लस सेक की जगह पर one plus tan square A लिखेंगे, और प्लस ये दो और ये दो, यानी हो जाएगा ये चार।
अब देखना, समझना, हमने ऐसा क्यों लिखा? देखो बेटा sec square A equal one plus tan square A होता है। देखो ये होता है ना, चूंकि sec square A equal one plus ये टेन स्क्वायर ए होता है, इसलिए मैंने लिखा ये सर्वसमिका है। और ये भी होता है, क्या ये भी होता है, cosec square A equal one plus cot square A, ठीक है। ये भी क्या है, एक प्रकार का सर्वसमिका होती है, ठीक है। तो इसके माध्यम से मैंने इसको लिखा, यानी समझना इसकी जगह पे बेटा इतना लिखा हूँ और इसकी जगह पे इतना लिखा हूँ, ठीक है। तो ये वन वन और वन और ये फोर सब जुड़ेगा, सेवन हो जाएगा, plus cot square A plus ये टेन स्क्वायर ए। देखो प्रूफ भी यही करना था, देख लो एक बार, यही करना था ना। उसमें बशर्ते टेन पहले था, ये कॉट बाद में था, तो कोई दिक्कत नहीं है, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ। हाँ, सीरियल बदलने से किसी के योगफल पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। लिख दो आर एच एस सिद्ध हुआ, इंग्लिश वाले लिखेंगे हेंस प्रूव्ड, मतलब सिद्ध हुआ, ठीक है। ये सीरियल बदलने से कोई फर्क नहीं पड़ता, मान पे आगे पीछे कर सकते हो। एक उदाहरण अगर छोटा सा मैं बता दूं, यहाँ देख लो। देखो चाहे चार में तीन जोड़ोगे सात होगा या तीन में चार जोड़ोगे सात ही होगा, ठीक है। तो इसमें सीरियल बदलने पर, जोड़ने पर कोई फर्क नहीं पड़ता है, ये याद रखना। इस तरह से आपका आठवां नंबर हो गया डन, ठीक है। तो चलिए नौ नंबर देखिए, इसमें कुल मिला के दस क्वेश्चन है। जल्दी से इसको लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगर अभी तक आपने यूट्यूब पे PVRstudy चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और इस क्लास को लाइक करना नहीं भूलिएगा, ठीक है। चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे फ्री पढ़ सकें। चलिए आगे, क्वेश्चन आपके सामने नीचे आ चुका है स्क्रीन पर, ध्यान दीजिए। कह रहा है कि कॉस ए माइनस साइन ए, दूसरे कोष्टक में sec A minus cos A equal one upon tan A plus cot A, इसे सिद्ध करके दिखाना है। ये आप लोग होमवर्क कर लेंगे, ठीक है। ट्राई करना भाई, देखो बहुत सारे प्रश्न मैं करवा रहा हूँ, दस पार्ट से मैंने छः सात पार्ट करवा दिए, दो तीन होमवर्क छोड़ रहा हूँ, ठीक है। दस नंबर मैं फिर बता दे रहा हूँ, मतलब लास्ट पार्ट इसका बता दे रहा हूँ। इसी पार्ट के साथ आपका 8.4 खत्म हो जाएगा और आपका पूरा त्रिकोणमिति खत्म हो जाएगी इसी चैप्टर के साथ में, ठीक है। जो ये आपका त्रिकोणमिति अनुपात चल रहा था, जिसे बोलते थे त्रिकोणमिति का परिचय, तो त्रिकोणमिति का परिचय खत्म हो जाएगा। बेटा देखो इसमें तीन पार्ट दिया है, क्वेश्चन स्क्रीन पे देखिए नीचे दिख रहा है ना, कह रहा है कि one plus tan square A upon one plus cot square A, ये एक पार्ट है, equal one minus tan square A upon one minus cot square A, हाँ ये क्या दूसरा पार्ट है, इसका होल स्क्वायर है पूरे का, बराबर टेन स्क्वायर ए। तो एक को पी मान लो, एक को क्यू और एक को आर, ठीक है। तीन पद है इसमें, L H S R H S, आप मानोगे थोड़ा कंफ्यूजन में रहोगे। तो एक को पी मान लेते हैं, एक को क्यू और एक को आर मान लेते हैं। तो मान लेते हैं कि हम चलो पी वाला लिखते हैं, पी क्यू आर तीन पद है ना बेटा। तो वन प्लस हम लिख लेते हैं one plus tan square A और नीचे one plus ये कॉट स्क्वायर ए। देखो बाबू समझते चलो, वन प्लस जो टेन स्क्वायर ए है ना, इसकी जगह पे तुम सेक स्क्वायर ए लिख सकते हो सूत्र से, ठीक है। और नीचे इसकी जगह पे तुम लिख सकते हो कॉसेक स्क्वायर ए, इसमें कोई दिक्कत नहीं किसी को, नहीं ना। अब देखो समझते चलना, सेक को लिख सकते हो बेटा one upon cos square A, और कॉसेक को लिख सकते हो वन अपान साइन स्क्वायर, ठीक है। इसमें कोई दिक्कत नहीं किसी को, नहीं। अब आप इसको ऐसे क्रॉस मल्टीपल कर सकते हो, तो बेटा ये साइन स्क्वायर ए, हाँ ये हो जाएगा आपका cos square A, clear. Final में हो जाएगा आपका ये टेन स्क्वायर ए बराबर क्यू हो जाएगा, ठीक है। यानी ये क्या था आपका पी था, बराबर क्यू सिद्ध कर दिया हमने, पहला पद लेकर दूसरा ला दिया, ठीक है। इस तरह से आप दूसरा पद ला करके तीसरा पद ले आइए, बस हो जाएगा। चलिए एक और बचा उसको भी कर लेते हैं, ठीक है, डन, कोई दिक्कत ना नहीं ना, ठीक है। तो अगला भी करवा देता हूँ, इसका अगला पार्ट देखिए, मतलब इसी में वन माइनस टेन स्क्वायर जो भी है उसको लिखता हूँ, दिखाता हूँ लिख के। देखिए जो मैंने पी क्यू आर माना था उसमें हमने एक बार तो पी को ले करके क्यू को ला दिया, अब क्यू को ले करके क्या करेंगे, आर को लाएंगे, ठीक है। तो ये दिया है भाई, लिख लिया इसको मैंने क्यू, ठीक है। अब देखो बाबू इनको क्या करेंगे, वन माइनस ये टेन स्क्वायर ए जैसे है ऐसे रहेगा, सॉरी ये टेन स्क्वायर ए नहीं है, ये कुछ और है। अगर इसे आप ध्यान से देख रहे हो आपको यहाँ पर अनुभव हो रहा होगा, ये टोटल का होल स्क्वायर है, है ना। तो इसको हम ऐसे लिख के वन माइनस इसकी जगह पर जो कॉट ए है इसे पूरा पूरा हम क्या लिख सकते हैं, कॉट ए की जगह पे वन अपान टेन ए लिख सकते हैं, क्योंकि जो हमें आंसर लाना है वो टेन के रूप में लाना है, मतलब इसको हल करके टेन का स्क्वायर ए लाना है, यही लाना है ना, इसलिए मैंने सबको टेन के रूप में कर लिया, ठीक है। ऊपर जैसे है उसको वैसे लिख देंगे, वन माइनस ये टेन स्क्वायर ए, सॉरी अभी स्क्वायर स्क्वायर मत लगाओ, अभी बाहर से ही स्क्वायर लगाते जाओ, यहाँ पे स्क्वायर मत लगाओ, ठीक है, डन। इसमें कोई दिक्कत नहीं किसी को। नीचे आ जाओ, क्रॉस मल्टीपल करो तो ये टेन ए हो जाएगा, इसका गुणा होगा वन और नीचे ये टेन ए, होल स्क्वायर था पूरे का, सो मैंने कर दिया, इसमें कोई डाउट नहीं किसी को। चलो अब देखो बेटा ये फ्रैक्शन के रूप में है नीचे, लेकिन ऊपर ये फ्रैक्शन के रूप में नहीं था, ये अकेला था, ठीक है। तो यहाँ हल करेंगे, ध्यान देना, अब ये नई लाइन हो जाएगी, समझते चलना बिल्कुल प्यार से, हाँ ठीक है। तो देखो इसको ऐसे लिख देंगे वन माइनस ये टेन ए और इसका होल स्क्वायर है, तो क्या करेंगे, इसका होल स्क्वायर करेंगे कि नहीं करेंगे, नहीं, कुछ नहीं करना।
इंटू इसको बेटा देखो ये पलट जाएगा, ये हो जाएगा टेन ए अपान ये टेन ए माइनस वन हो जाएगा। अभी आपको थोड़ा डाउट होगा तो मैं क्लियर कर दूंगा, कुछ सेकंड हमारे साथ रुकना, अभी सब क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अब पूरे का होल स्क्वायर था तो जो भी है ये पूरे का होल स्क्वायर, ठीक है, ऐसे ही करते जाएंगे, समझ जाना। देखो बाबू ये टेन ए है यानी टेन वाला प्लस में है, वन माइनस में है, और देखो तो आंसर आ गया। हमें टेन का स्क्वायर ए लाना है, ये टेन का स्क्वायर ए आ जाएगा, लेकिन ये और ये कट जाए तो ये कट सकता है। कब? हम इसमें एक काम करेंगे, माइनस कॉमन ले लेंगे। अगर माइनस वन कॉमन ले लें बेटा, समझना, तो ये माइनस वन कॉमन लेने से क्या हो जाएगा, माइनस का वन हो जाएगा। जो कॉमन लेना जानते हैं उनको मालूम होगा, ठीक है। इसमें क्या करेंगे हम, सिर्फ माइनस कॉमन ले लेंगे, वन जाने दो, माइनस कॉमन, और बेटा ये प्लस हो जाएगा, ठीक है, समझते चलना। ये क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। इनको हम ऐसे कर देते हैं, डन। और ये आपका टेन ए और नीचे जैसे है वैसे का वैसे ही रहेगा, इसमें कोई डाउट नहीं किसी को। ये ऐसा मैंने क्यों किया, कॉमन कॉमन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पूरे में से मैंने क्या किया, माइनस का वन कॉमन ले लिया, इतने में ही सिर्फ लिया है, बस इतने में। ये गुणा के बाद दूसरा पद है, उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। अब देखो इनको अगर लाइन बढ़ाना है तो ठीक है, नहीं तो टेन ए प्लस है, माइ वन माइनस में है, ये यहीं ऐसे कट जाएगा इससे, तो बचेगा क्या। और याद रखना ये जो कोष्टक लगा है ना, कोष्टक ऐसे लगा दो और इसका होल स्क्वायर, ठीक है। अब देखो भाई ये माइनस बचा है और इंटू अंदर में टेन ए है ना, तो ये हो जाएगा आपका टेन ए और इसका होल स्क्वायर। माइनस जो बचा है ना, एक बात समझना, कटने का मतलब जीरो नहीं हो जाता है, कटने का मतलब यहाँ पूरा पूरा कटा तो वन आया, यहाँ भी नीचे वन आया होगा, वन से भाग देने पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उतना ही रहेगा, इसलिए नीचे वाला वन की काउंटिंग नहीं होती है। लेकिन ये जो ऊपर वाला वन था इसका गुणा होगा तो माइनस वन हो गया। किसी भी नंबर का अगर माइनस में है उसका स्क्वायर करते हैं तो प्लस में हो जाता है, तो इसका गुणा करोगे तो ये टेन ए का होल स्क्वायर ऐसे रहेगा, मल्टीपल करने पर फाइनस में फाइनल में प्लस हो जाएगा, ठीक है, बराबर क्या हो गया, आर हो गया, यानी आपका पी क्यू आर क्लियर हो गया, ठीक है। कोई डाउट है तो बताइए, किसी को कोई प्रकार का डाउट है तो बताइए, नहीं ना। चलिए तो इसी प्रश्न के साथ प्यारे साथियों आपका ये चैप्टर आठवां खत्म हो गया, त्रिकोणमिति का परिचय खत्म हो गया। अगर आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, कोई आशंका है तो कमेंट करिए, हम बताएंगे।
ये क्लास का टाइम प्रत्येक सुबह आठ बजे से यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री होता है। इसके अलावा अगर आप कंप्लीट कोर्स सिस्टम से पढ़ना चाहते हैं तो आप PVRstudy ऐप में कोर्स ले सकते हैं। उसमें आपको डाउट वगैरह की भी सुविधाएँ मिलेंगी। अगर कोई डाउट है तो व्हाट्सअप नंबर मिलता है, उस पर आप पूछ सकते हैं। हाँ, और आपको इकट्ठा कंप्लीट कोर्स मिलने से आप चाहे जितना पढ़ें, एक दिन में पाँच घंटा आठ घंटा पढ़ें, एक महीना में पूरा ख़त्म कर लें सब, ठीक है, इकट्ठा मिल जाता है। यूट्यूब पे एक एक मिलता है। मिलते हैं फिर, बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको इकट्ठा वाला लेना है तो नम, नीचे नंबर है उस पर कांटेक्ट करिए, लेकिन उसमें आपको फ़ीस जमा करना होगा। तो अगर फ्री पढ़ना है तो यूट्यूब पे सब्सक्राइब करके पढ़ते रहो।